ईवीएम को लेकर के आए सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद में भाजपा महासचिव तरुण चुघ ने congress पार्टी पर निशाना साधा और साथ ही तरुण चुघ ने दूसरे चरण के मतदान को लेकर भी बड़ा दावा कर दिया है। भाजपा महासचिव तरुण चुघ से खास बातचीत की हमारे एसोसिएट एडिटर प्रदीप कुमार ने।
ये दूसरे चरण का बड़ा मुकाबला चल रहा है और इस बीच सुप्रीम कोर्ट ने ईवीएम को लेकर जो नज़ीर पेश की है, फैसला सुनाया है, उसने यहाँ पर एक बड़ा मैसेज दिया है। जिस इस वक्त जब हम दूसरे चरण की ओर चुनावी वोटिंग हो रही है तो दूसरी तरफ इस फैसले के बाद एक बहस भी छिड़ी हुई है। bjp महासचिव तरुण चुघ इस वक्त हमारे साथ हैं। तरुण जी, इस फैसले को कैसे देखते हैं आप?
देश के सर्वोत्तम न्यायालय के न्यायाधीशों ने जो फैसला दिया है वो स्वागत योग्य है, ऐतिहासिक फैसला है। पर कुछ लोग जानबूझकर लगातार देश को गुमराह करने एवं देश के खिलाफ दुष्प्रचार करने का काम करते आ रहे हैं। ये congress गठबंधन के नेता विश्व प्रसिद्ध और निष्पक्ष व्यापक स्तर पर लोगों का मतदान कराने वाले चुनाव आयोग को, भारतीय इंस्टीट्यूशंस को लगातार बदनाम कर रहे हैं। कभी देश के प्रधानमंत्री को गाली देते हैं, कभी देश के इंस्टीट्यूशन को कटघरे में खड़ा करते हैं। अब लोकसभा में अपनी करारी हार को देखते हुए आंगन टेढ़ा है इसका ही रोना रो रहे हैं, कभी ईवीएम का रोना रो रहे हैं। जनता करारी हार दे रही है क्योंकि आपके नेतृत्व की कुंठित मानसिकता, वंशवादी मानसिकता लोकतंत्र के लिए घातक है, इसलिए नाच ना जाने आंगन टेढ़ा मत कहिए।
और दूसरी तरफ आज दूसरा चरण का मुकाबला चल रहा है, क्या फीडबैक मिल रहा है अभी तक? अगर देखें पहले चरण में वोटिंग परसेंटेज कम हुआ था और इसलिए दूसरे चरण के मतदान पर तमाम निगाहें हैं।
लोकतंत्र के इस महापर्व में मैं सभी मतदाताओं से कहूंगा अपना मतदान करें। विश्व के सबसे प्राचीन, विश्व के सबसे बड़े लोकतंत्र व्यवस्था के साथ जुड़े हैं। राष्ट्र निर्माण और विकसित भारत के निर्माण के लिए हर नागरिक, हर वोटर वोट करे और जागरूक वोटर ही देश की सबसे बड़ी ताकत है।
धन्यवाद सर बात करने के लिए। और ये थे तरुण चुघ और bjp महासचिव। एक तरफ सुप्रीम कोर्ट का सुप्रीम फैसला और दूसरी तरफ दूसरे चरण पर मतदान पर निगाहें हैं, लिहाजा मुकाबला दिलचस्प मोड़ पर पहुंच गया है और इस पर तमाम निगाहें लगी हैं। कैमरामैन विद्या के साथ प्रदीप कुमार, total news delhi.